हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम शुभम है और आज की इस वीडियो में अन्बॉक्सिंग करूँगा इस टैबलेट की प्लस इसका रिव्यू बताऊंगा आपको कैसा है टैबलेट है और इसे लेने चाहिए ने लेने चाहिए मैंने इसे आमे जोन से ओर्डर कराता है यहां पर इसका कलर बता रखा है कि Oxford ग्रिका अता यह इंदर यह सेंडर के रखा है और यह थे टैब का नहीं मोरी एक लिख रखा है और तो बस यह फ्रेंट है और इसके बैखमें इसकी स्पेसिकरेशन लिख रखियें कि हो जाहें करके रखता है इसकी प्राइजि जादे लिख रखिए लेकिन इसकी true-study अमस्ट कितने बड़ा बाकि इसमें क्वे बुद्ध भागे भूरपे का उप अगश्टक सप्पारी ऑं दें इस अदर आते हैं सेूल और को आप यह अब लेट आता है इसे हम इधर रख देते हैं भी इसे हम ओपन करेंगे और इसके अंदर अभी एक अड़ेप्टर आता है जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यह 7.5 वाट का चार्जर है ओके दैन हम यह केबल देखते हैं यह केबल टाइप सी केबल है ओके दैन यह सीम यह सीम नहीं आता it heger दो रहते है ilti जिसे कहते हैं और दूसरा वायफई वियैट का सो यह बाला थी अं-पेंवट्रेरग्णी भाकी यह बिम इनुखले मांस फैरक्टपल के तो पेंदे ने फियरत है है और इसमें इसकी मैं स्पेसिफिकेशन भी बताऊंगा आपको इसे पहले में सो ओपन कर लेता हूं और इतने ओपन होगा इसकी मैं इतने इस पेसिफिकेशन सहब बताऊंगा तो फिलाल मेंसे निगाल लेता हूं तो यह वो टैबलेट है अगर आप देख पा रहे हूंगे यहां सैमसंग की ब्रेंडिंग है यह कैमरा है यहां साउंड बाई कीज़ी लिखा हुआ है तो फिलाल मेंसे अटा देता हूं यहां से ओके काई यह यह इस्तरे आप ताबलेट है फ्रेंट से और यहां पर यह यहromद है यहां पर यह कैमरा है सका और मैं इसे बूट कर देता हूं यहां पर बटन से यहां इसके साइड में पीज़्वावर्व स्भाइब नहart edited असके ब्सका變 इसमों स्टेस्ट जैसे मेरे नहीं है मैं आपको दिखाता हूँ यहां पर इसका अए अदल की जगय हो गया लगाने की तो मेरे में नहीं है क्योंकि मैंने वाइफाई वाला ओडर कर आता है और इसकी जो एक्सपेंड़ेबल है और वन टीबी तग एक्सपेंड कर सकते हैं यहां पर टाइप सी पोर्ट है चार्जिंग के लिए और यह स्पीकर है और यह बिल्कुल क्लीन है यहां से और यहां पर 3.5 mm जैक है हां इसके साथ यह आता है यह अच्छी बात है और यह सेगंडरी माई के और यह स्पीकर है सो स्राउंडिंग साउंड आएगी क्योंकि एक ऊपर स्पीकर दे रखा एक नीचे स्पीकर दे रखा है सो यह बूट हो चुका है मैंने से सेट अप भी कर लिया है के सो यह इस तरह का दिखता है अब मैं इसकी स्पेसिफिकेशन बताता हूं पहले आपको यह 10.4 इंचिस की स्क्रीन है इसकी जैसे की आप देख पा रहे होंगे और इसके अंदर S-Pen इसके साथ आता है जो यह रहा इसका S-Pen और इसमें फ्रंट वाला जो कैमरा है वो इसका 5 Megapixel है बैक कैमरा 8 Megapixel है और Dolby Atmos को यह सपोर्ट करता है मिन्स दोने स्पीकर एक स्राउंडिंग सांड प्रोड्यूस करते हैं अंडर 10 operating system के साथ आता है यह और इसके अंदर Octa-Core processor है Samsung Exynos 9611 यह सही processor है इस tablet के साब से और सबसे बड़ी बात इस tablet के अंदर जो है वो इसकी battery है जो कि हमारी 7040 mAh की है मुझे इसकी battery अच्छी लगी है आपके और यह tablet है और इसमें यह जो S Pen है यह आप अगर काम नहीं करें तो हम यह attach कर दीजिए वाकिस के अंदर कई modes है और अगर मैं आपको इसकी setting में जाके दिखाऊं इसके about tablet में जाऊं और software information में जाऊं तो आप जैसे की देख पा रहे होंगे यह Samsung की UI 2.5 पर चलता है जो अभी latest है और Android 10 के उस base पर बना हुआ है और इसमें कई इसके जैसे आप मैंनों को बताए कि इसमें S Pen है तो इसके कुछ unique features इसके साथ इसके साथ आते हैं जैसे की अगर मैं आपको दिखाऊं इसमें कि जैसे अभी मैंने इस तरह से screen पर हूँ और यह वाला जो button अगर मैं से click करके इसके पास करो तो आप जैसे देख पार होंगे अपर यह feature आ गया और इस पर अगर आप जाते हैं तो यह कई इसके features हैं जो इसके साथ आते हैं और सबसे बड़े बात है कि अगर आप screenwriting करेंगे तो जो भी आपकी particular screen होगी उसे यह screen mode में ले जाएगा और जो भी आपको लिखना होगा वह आप लिख सकते हो और सबसे बड़े बात जो मुझे Samsung की बड़े अच्छे लगती है कि जैसे कि आमने देखा बिलकुल वही जो आप लिखते हो वही लिखता है बिलकुल उसी handwriting mode में अगर आपको इसे सेव गर सकते हैं और अगर आपको नोट्स बनाने होगा आपको सिंपल यहां किलिक करना होगा और यह नोट्स के लिए है और यह कई features हैं और सबसे बड़े इसमें एक-दो इसमें एप्लिकेशन में दे रखिए जिसा आप स्कैच बना सकते हो अब हम इसके साउंड पर आते हैं कि इसकी साउंड कैसी है सो मैं आपको एक वीडियो प्ले करके दिखा देता हूं ncs की जो को पिराइट नहीं आता जिससे सो यह मैं चला रहा हूं आप जैसे वीडियो में आपको बनदशता है कि सुनाई दे रहे हैं दे रहे हैं आप कर दो तो मैं अगर आपको इसका रिव्यू बताऊं तो मुझे तो बड़ अच्छा इसमें साउंड क्वालिटी इसकी लग रहे हैं और यह डॉल्बी आट मॉस का भी स्राउंडिंग साउंड बड़ अच्छी आ रही थी इसमें आपको इसमें वीडियो में आरी नी होगी नी आरी होगी पर मुझे तो बड़ अच्छी लग रहे थी ओक कर देगा तो इसमें फिंगर पिंगर प्रिंट नहीं था लेकिन अगर हम इसमें स्क्रीन लोक पे आय तो इसके अंदर एक पैटरन है पीन है पासवर्ड है और इसम तो मैं एकद आपको लगा कर दिखा है पिर आपको इसे ठीकित करे को उन अनलोग कर सुटिए मैं अपने से रिइस्टर कर लिए इसका Mac इसे बॉटन क्लिक करता सो पना पंधे इस देखा कितना खैसिना मूलना में और और ऑप बुआबिधे और दिदेद बीधे चाहर को और किसकी स्कुरेटी को तो मुझे तो फ़र्स्ट टाइम में बड़ए लगा इसका फेस म्लोग तो फर्स अगर में है अपना येस का फर्स इंप्रेशन था प्लस इसर की स्पेसिफिकेर्ष मैंने बता दिये और एकीन मैं सब्सक्ति कैम डिखा था हूंёл और मैं आपको दिखाता हूं और चलिए मैं आपको पहले camera sample खीच लेता हूं फिर आपको दिखाता हूं मैंने इसकी samples लिये थे मैंने आपको samples खा देता हूं मैंने इसी दिखाने के लिए आपको खीचें तो जैसे के आप देख पा रहे होंगे अगर मैं आपको बताओ इसके सो मुझे camera first impression में सही लगा क्योंकि tablet के बाकि अगर आप और tablets देखेंगे इस range में चितने का मुझे पड़ा उसके साबसे ये camera इसका decent है basically tablet को आप इस तरह से आप camera तो नहीं खीचोगे आप photo तो नहीं खीचोगे इस तरह से camera यूज करके अब मैं आपकी बात करता हूं इसकी pricing जो इसकी pricing है वो इसकी pricing इस wifi model की है जो मुझे पड़ा ये 27,000 का पड़ा ये amazon से मुझे और ये tablet इस price को justify भी गरता है क्योंकि मैंने से जैसे मैंने इसकी specification देखी थी इसके front और rear camera भी देखेंगे ये justify करता है इस चीज को कि जितनी इसकी price ले रखी है बाकी और कोई अगर sale आएगी तो वो सस्ता मिल जाता है लेकिन basic इसकी value भी इतनी मिल रहे आए और बस इस video में इतना ही था अगर आप कोई video पसंद आए तो इस video को like करें, share करें और इस channel को subscribe जरूर करें क्योंकि आप subscribe नहीं करते हैं और अगर आप तक यहां तक वीडियो देखें और आपना channel को subscribe नहीं करते हैं तो प्लीज इस channel को subscribe करें आगे भी इस तरह के interesting video आते रहेंगी thank you